हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो हम Tirgonomitry से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे प्रश्न को देखने वाले हैं जो कि कंपटीशन के एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। और ये देखिए, ये Tirgonomitry का फर्स्ट पार्ट है। हम यहाँ पे बहुत सारे पार्ट लेकर आएंगे। तो इसका पहला क्वेश्चन दिया गया है नाइन सेक स्क्वायर थीटा यानी कि ए माइनस नौ नाइन टेन स्क्वायर ए का मान ज्ञात करें। ठीक है, तो यह प्रश्न बहुत ही VVI है। ठीक है, बहुत बार यह पूछा जाता है एग्जाम में। ठीक है, तो आइए हम इसे लिख लेते हैं, फिर इसका हम हल करेंगे। तो हमने प्रश्न को लिख लिया है। अब देखिए, आप गौर से प्रश्न को देखेंगे तो यहाँ देखिए, यहाँ भी नौ है और यहाँ भी नौ है, यानी कि हम दोनों में से नौ को निकाल सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं। तो हल कर लेंगे। हल देखिए, पहले नौ कॉमन लेंगे तो बचेगा क्या? देखिए, ये पूरा में हम नौ से भाग देंगे, जितना कॉमन लिया जाता है उसमें पूरा टर्म में भाग दिया जाता है। तो अगर हम sec nine sec square theta में ए से भाग दे, नौ से भाग देंगे तो हमारा सेक बच जाएगा, क्योंकि नौ नौ कैंसिल हो जाएगा। तो लिख लेंगे सेक स्क्वायर टी ए, और देखिए माइनस है तो माइनस, यहाँ भी हम भाग देंगे तो नौ में तो एक बचेगा, और एक को टेन से गुना करेंगे तो ये टेन स्क्वायर ए हो जाएगा। ठीक है, तो आपने अगर नौवीं दसवीं कक्षा कभी पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा इसे कि sec square S E C sec theta minus tan square theta बराबर वन होता है। ठीक है, तो यहाँ भी हम क्या लिख सकते हैं, नौ गुना इसके जगह पर क्या लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं। तो बराबर क्या आ गया, नाइन। यही हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, I hope कि आपसे कोई सवाल समझ में आ गया होगा। अब चलिए प्रश्न संख्या दो की ओर चलते हैं। देखिए, अभी जो हमने प्रश्न संख्या सॉल्व किया है एक था। ठीक है, अब देखिए दूसरा दिया गया है, सिद्ध करें कि साइन पर power four theta minus cos four theta is equal to sine square theta minus cos square theta. ठीक है, तो हमें इसका क्या करना है, इसे हम सिद्ध करना है, यानी कि यहाँ पे दो पक्ष दिया गया है, एक ये दिया गया है एल एच एस और एक आर एच एस। हमें एल एच एस का काम करके हमें आर एच एस लाना है। ठीक है, तो आइए हम इसे हम लिख लेते हैं। प्रश्न संख्या दो जो दिया गया हमने इसे लिख लिया है। तो आइए इसमें दो पक्ष दिया गया है, एल एच एस एक आर एच एस। तो हम एल एच एस का काम करेंगे पहले। तो लिखेंगे हल एल एच एस से। ठीक है, तो देखिए एल एच एस क्या दिया गया है, साइन पर power four theta minus cos पर पावर फोर थीटा। ठीक है, बराबर। देखिए यहाँ पे हम साइन पे पावर फोर है तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे गुना हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, फोर पावर हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं। फिर इसको भी हम इसी तरह से लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा, इसका भी होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक फार्मूला आपने पढ़ा होगा कि A square minus B square. देखिए इसको हम ए मान लेते हैं और इसको हम बी मान लेते हैं, ठीक है। तो देखिए A square minus B square होता है, ठीक है, बराबर क्या होता है, A plus B into A minus B, ठीक है। आपने भी यह फार्मूला पढ़ा ही होगा, ठीक है। तो आइए हम इसी फार्मूला की मदद से इसे हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्या होता है, ए प्लस बी, तो देखिए ए का मान क्या दिया गया है, तो साइन स्क्वायर थीटा दिया गया है, तो लिखेंगे sine square theta minus plus cos square theta, B का मान कॉस स्क्वायर थीटा इंटू, अब क्या हो जाएगा, अब माइनस में इसी कर देंगे तो sine square theta minus cos square theta, ठीक है। अब देखिए बराबर हम क्या लिख सकते हैं, देखिए आपने एक और फार्मूला पढ़ा होगा कि sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो देखिए वन हम लिख सकते हैं इसके बराबर, और देखिए गुना है क्या है, तो sine square theta minus cos square theta. तो देखिए एक से हम sine square theta minus cos square में थीटा में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, तो देखिए sine square theta minus cos square theta आ जाएगा, ठीक है। एक में एक से गुना करेंगे एक ही होगा, दो में एक से गुना करेंगे तो दो ही होगा, ठीक है। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे प्रूव करने के लिए क्या कह रहा था, sine square theta minus cos square theta, और हमने भी इतना प्रूव कर दिया है। तो हम लिख सकते हैं एल एच एस बराबर R H S proved, proved, ठीक है। आई होप कि आप सभी को ये सवाल भी समझ में आ गया होगा। आइए आप प्रश्न संख्या तीन की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न संख्या तीन में दो भाग दिया गया है, एक भाग को हम सॉल्व करेंगे और एक भाग को आप होमवर्क में सॉल्व करके हमें कमेंट में आंसर बताइएगा, ठीक है। तो देखिए पहला दिया गया है sine theta into sec theta is equal to tan theta. तो आइए हम इसे लिख लेते हैं, फिर हल करेंगे। तो देखिए हमें sine theta into sec theta को गुना करके टेन थीटा लाना है, ठीक है। तो कैसे आता है यही हमें जानना। तो साइन थीटा बराबर आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा हाइपोटेनस, यानी कि हाइपोटेनस कर्ण को कहते हैं और परपेंडिकुलर यानी कि लंब को कहते हैं। तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, तो एच बटे पी गुना, और सेक थीटा का होता है एच बटे बी, ठीक है। तो देखिए एच से एस कैंसिल हो जाएगा, बराबर बचेगा पी बटे बी, और पी बटे बी को किसको कहते हैं, टैन को कहते हैं, ठीक है। तो यही हो जाएगा हमारा आंसर, तो लिख देंगे प्रूव्ड।
प्रूव्ड। ठीक है, आई होप कि आपसे कोई ये सवाल भी समझ में आए। इसका जो दूसरा वाला भाग है ये हम यहाँ पे लिख देते हैं, आपको इसे कमेंट में आंसर बताना है इसका कितना होगा सॉल्व करके। ठीक है, टैन थीटा बराबर साइन थीटा। ठीक है, इसमें साइन थीटा प्रूव करना है। ठीक है, तो आइए आप पर संख्या तीन देख लिए, अब चलिए पर संख्या चार की ओर। देखिए पर संख्या चार दिया गया है, सिद्ध करें कि one plus sine theta into one minus sine theta बराबर वन बटे सेक स्क्वायर थीटा लाना है। ठीक है, तो आइए हम इसे लिख लेते हैं, फिर इसे भी हम सिद्ध करेंगे। तो देखिए पर संख्या चार को हमने यहाँ पे लिख ली है। ठीक है, तो आइए इसे हल कर लेते हैं। हल इसमें भी दो पक्ष दिया गया है, तो हम एल एच एस से चलेंगे, एल एच एस बड़ा से। ठीक है, क्या दिया गया है, वन प्लस का sine theta into one minus का साइन थीटा। ठीक है, हमें इतना लाना है, तो बराबर करेंगे। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पे देखिए हमने एक फॉर्मूला आपको बताया था क्या कि A minus B, A A square minus B square बराबर क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ए प्लस बी यानी कि ए प्लस बी है, यहाँ देखिए ए माइनस बी है, सेम सेम है, केवल माइनस प्लस का फर्क है। तो हम इस फॉर्मूला पर बैठा सकते हैं। ठीक है, तो क्या लिख सकते हैं, इसके बदले में हम क्या लिख सकते हैं, ए स्क्वायर का मतलब ए का square minus B square, B square का मतलब साइन का स्क्वायर, तो साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, अब एक का स्क्वायर करेंगे तो एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा। देखिए वन, अब देखिए एक फॉर्मूला आपको हमने बताया था इससे पहले भी कि cos square theta plus sine square theta बराबर वन होता है। ठीक है, तो देखिए हमें इधर का कॉस स्क्वायर थीटा रखना है और साइन को उस साइड भेजना है, तो one minus sine square theta हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए इसके जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, इतना लिख सकते हैं। ठीक है, तो लिखेंगे इसके जगह पे लिख देंगे कॉस स्क्वायर थीटा। अब देखिए कॉस स्क्वायर थीटा बराबर एक फॉर्मूला होता है कि वन बाय सेक थीटा, तो लिखेंगे वन बाय सेक थीटा। अब देखिए यहाँ पे स्क्वायर है इसलिए यहाँ भी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे one by sec square theta हमें प्रूव करने के लिए कहा रहा था और उतना हमने प्रूव कर दिया है। तो लिखेंगे एल एच अतः एल एच एस बराबर आर एच एस प्रूव्ड।
प्रूव्ड, ठीक है। आई होप कि आप सबको ये सवाल भी समझ में आ गया होगा। आइए प्रश्न संख्या पाँच को देख लेते हैं। तो देखिए प्रश्न संख्या पाँच दिया गया है cos square theta into one plus tan square theta बराबर वन, ठीक है। तो आइए इसे लिख लेते हैं, यह अभी सिद्ध करने वाला प्रश्न है, हम इसे सिद्ध करेंगे। तो देखिए प्रश्न संख्या पाँच जो दिया गया हमने इसे लिख लिए हैं, ठीक है। तो आइए इसे हल कर लेते हैं। तो इसमें भी दो पक्ष है, एल एच एस एक आर एच एस। तो लिखेंगे L H S L H S, ठीक है। क्या दिया गया है, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, into one plus tan square theta बराबर वन, ठीक है। तो देखिए अब हम इसे क्या लिख सकते हैं, देखिए एक फॉर्मूला और होता है one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो देखिए वन प्लस टेन स्क्वायर की जगह पर हम सेक स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा इंटू क्या है, sec square theta, sec square theta बराबर बराबर कुछ। तो देखिए cos square theta into sec square theta हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यह एक फार्मूला होता है, ठीक है, और इसका भी मान कितना होता है, वन होता है। अगले वीडियो में हम इसको बताएंगे कि कैसे इसका मान वन होता है। तो इसका भी मान वन होता है और ये दिया गया है वन प्रूव करने के लिए। तो हम लिख लिख सकते हैं एल एच एस बराबर R H S proved proved. I hope कि आप सभी को ये सभी सवाल समझ में आ गए होंगे। आई होप कि आप सभी को इससे कुछ ना कुछ जानकारी मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।